हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ gujiya recipe. इसे करंजी भी कहा जाता है। तो इसका डो बनाने के लिए एक परात लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप मैदा, ये डेढ़ सौ ग्राम मैदा है। इसमें दो पिंच नमक ऐड करेंगे। नमक डालने से हर मीठी चीज़ का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। दो बड़े चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरह से जमे हुए टेक्सचर में है ये। घी डालने से क्या होता है, गुजिया की जो कवरिंग होती है बहुत ही खस्ता बनती है। इसे मैदे के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे रब करते हुए। ये देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स करके मुट्ठी बना के देखेंगे। ये देखिए अच्छे से बंध रही है ये मुट्ठी, यानी मोइन अच्छे से हो चुका है। अब आधा कप पानी लेंगे और थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसका एक डो बनाएंगे। बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए, यानी कि सेमी स्टिफ डो बनाएंगे। बहुत ज़्यादा हार्ड होगा तो हम उसे रोल नहीं कर पाएंगे और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट चपाती की तरह होगा तो वो खस्ता नहीं बनेगा। ये देखिए इकट्ठा करके इसे इस तरह से स्मूथ कर लेंगे, अच्छे से स्मूथ करेंगे इसे। ये देखिए अब इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे हम। तो थोड़ा सा ऊपर देसी घी लगा लेते हैं ताकि ऊपर से ड्राई ना हो, और इसे एक किचन टॉवल से ढक कर रख देते हैं। तब तक हम इसकी स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। उसके लिए गैस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे, फ्लेम मीडियम रखेंगे। इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। घी को मेल्ट होने देते हैं। अब इसमें वन फोर्थ कप सूजी ऐड करेंगे और इसे 10-12 मिनट लो फ्लेम पे हल्का ब्राउन गोल्डन सा कलर आने तक भून लेंगे। अब इसमें 10 से 12 बादाम बारीक कटे हुए डालेंगे, 10 से 12 काजू डालेंगे बारीक कटे हुए, 10 से 12 पिस्ता डालेंगे बारीक कटे हुए। इन्हें भी भून लेंगे सूजी के साथ ही। ड्राई फ्रूट्स अपने मनपसंद आप इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं, जैसे चिरौंजी, किशमिश। अब हम इसमें डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट, ये वन फोर्थ कप है नारियल का बूरा। इसे दो मिनट लो फ्लेम पर भूनकर एक बोल में निकाल लेंगे। अब सेम कढ़ाई में डालेंगे आधा कप खोया, ये होममेड खोया है। इसे लो फ्लेम पर दो मिनट भून लेंगे। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, ये सॉफ्ट हो चुका है। तो इसे भी सेम बोल में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं जिसमें हमने सूजी और ड्राई फ्रूट्स को निकाला था। आप चाहें तो स्टफिंग को सिर्फ खोए से भी बना सकते हैं या सिर्फ सूजी से भी बना सकते हैं, और जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स हैं आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इसे थोड़ा ठंडा कर लेंगे। अब ये ठंडा हो चुका है तो इसमें वन थर्ड कप चीनी का बूरा ऐड करेंगे। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप इसमें मिक्सी में चीनी को पीसकर शुगर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। डो को चेक कर लेते हैं। इसे थोड़ा सा फिर से स्मूथ करेंगे अच्छे से।
ये देखिए, अच्छे से स्मूथ करके इसके छोटे छोटे से पेड़े तोड़ेंगे, जैसे पूरी के होते हैं। हाथों के बीच में अच्छे से छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए, इस तरह से ये सारे पेड़े हमने तैयार कर लिए। अब ये ऊपर से ड्राई ना हो तो इन्हें ढक कर रख देंगे और एक एक पेड़ा निकालेंगे और इसे रोल करेंगे। जैसे पूरी बेलते हैं वैसे रोल करेंगे। बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा पतली होगी तो तेल में जाके फट जाएगी। इस तरह से हम सारी पूरियाँ बेलकर तैयार कर लेंगे, यानी गुजिया की जो कवरिंग होती है ये हमने सारी तैयार कर ली। अब एक हाथ में लेंगे और इसकी एजेस पे, किनारों पे इस तरह से पानी लगाएंगे। अब बीच में स्टफिंग रखेंगे, दो छोटे चम्मच डालेंगे। स्टफिंग उतनी ही रखें ताकि ये इजीली इस तरह से बंद हो जाए। पहले सेंटर से इस तरह से चिपका देंगे, फिर साइड्स को भी इस तरह से प्रेस करके बंद कर देंगे। आज हम गुजिया बिना मोल्ड के बना रहे हैं। ये देखिए, इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप चाहें तो इसे अंदर की तरफ पिंच करते हुए इसे एक पैटर्न भी बना सकते हैं या इस तरह से कांटे से इस तरह से डिज़ाइन बना सकते हैं। तो ये बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का बिना मोल्ड के। इस तरह से हम सारी बना के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से ये हमने सारी गुजिया रेडी कर ली। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो गैस पर कढ़ाई में मैंने ये तेल रखा है गर्म होने के लिए। इसे मीडियम फ्लेम पर मीडियम गर्म करेंगे। बहुत ज़्यादा गर्म तेल में फ्राई नहीं करेंगे। ये देखिए, ये तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, मीडियम गर्म है। तो इसे 10-12 मिनट तक हम मीडियम गर्म तेल में फ्राई करेंगे। हल्का गोल्डन कलर आने तक इस तरह से पलट पलट के फ्राई कर लेंगे हम दोनों साइड से। ये देखिए, अब इसमें हल्का सा सुनहरा कलर आ गया है, गोल्डन सा कलर। तो हम इन्हें निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए, इस तरह से एक्स्ट्रा ऑयल निकालते हुए इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से हम सारी गुजिया को फ्राई कर लेते हैं। आप चाहें तो इन्हें थोड़ी देर के लिए एक मिनट शुगर सिरप में भी डिप करके रख सकते हैं, बट ये ऐसे ही बहुत TASTY होती है। आप ज़रूर ट्राई करें। Thanks for watching.